यार ये इसका टेस्ट बड़ा अजीब सा पर मेरा मुंह देखना मुंह देखना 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 देखना। ये हुई मेरे से दूसरी गलती, ये देखना अभी देखना, ए, ए गिर गया। <laughs> Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपना अनरेडी वाली वीडियो कि मेकअप के बाद हमें कैसे अ, अपनी स्किन की देखभाल करनी पड़ती है। सो, मेरे चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो में अंत तक बने रहना और मेरा बेल आइकन भी प्रेस करना ताकि फ्यूचर में मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ओके, सो सबसे पहले मैंने ये लिया कोकोनट ऑयल, उससे मैं अपना पूरा मेकअप जो है रिमूव करूँगी। गाइस, अगर आपको सबसे अफोर्डेबल कोई सस्ता वाला आप ढूंढ रहे हो ना कोई मेकअप रिमूवर, सो आपको ये लेना चाहिए ऑयल, कोकोनट ऑयल बहुत अच्छा है, आपको कुछ भी हार्म नहीं पहुंचाएगा, बहुत सही वाला है। और सब लोग जानते हो, सब लोग ऑलमोस्ट जानते ही हैं कोकोनट ऑयल से कितना सही मेकअप छूट जाता है बिल्कुल आसानी से। एक्चुअली ये गाइस मेरी आंखों में चला गया था और मेकअप क्योंकि हैवी था, मतलब आइज़ मेकअप मेरा हैवी था इसलिए। पर देखिए बिल्कुल भी रगड़ना नहीं पड़ा, कितनी आसानी से एक बार में मेकअप निकल रहा है। सो बहुत अच्छा है, बेस्ट पार्ट है ये ऑयल का। मैंने देखा है यूट्यूब में बहुत सी न्यू यूट्यूबर्स जो हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं भी हूँ, सो कोकोनट ऑयल से ही मेकअप रिमूव करते हैं, बहुत अच्छा है। और कोई अफोर्डेबल वाला ढूंढ रहे हो तो आप ले लो। ये है गुड वाइब्स का पपाया वाला फेस वॉश। ये मैं आपको दिखा रही हूँ, देखो आधा बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और ये ना इसका पंप काम ही नहीं कर रहा था आज, इसलिए क्योंकि ऑयल लगा था मेरे हाथों में। ये देखो पपाया वाला बहुत ही, क्या बोलूँ मैं, क्रीमी टाइप का है, क्रीमी सॉफ्ट सा और जेली जेली टाइप लगता है अपने गालों में आप जेली लगा रही हो। और इसकी स्मेल इट्स अमेजिंग. और अच्छे से आपने इससे मसाज भी करते जाना है अपने आइज़ एरिया में, फोरहेड में, बहुत सही वाला है। टीनेजर हो, आ, आपको कोई बिगिनर हो, आपको स्टार्टिंग में कोई फेस वॉश Try करना है, आप गुड वाइब्स का ले लो, अफोर्डेबल है, प्लस माइल्ड है, बहुत हल्का वाला है, आपको हार्म नहीं पहुंचाएगा, ठीक है। ये देखिए फेस एकदम से क्लीन हो गया था। देखिए काजल वगैरह सब छूट गया था मेरा, क्योंकि जब भी मैंने, जब मैंने अपना मेकअप रिमूव किया ना, उसी टाइम मैंने काजल भी हटा लिया, वरना ये लगा रहता। ये देखो एकदम क्लीन हो गया था मेरा फेस। और ये है चावल है, पर आप देखना क्या हो गया मेरे साथ। <laughs> ये देखो एक गया गया, अभी नहीं गया, अच्छा अभी नहीं गया, अब मैंने मिला लिया था इसमें ये। <laughs> ये था वैसलीन का लोशन। मैं एज ए Scrub मैंने चावल को दरदरा पीसा है और मैंने अपनी कोई वीडियो में आपको बताया भी है, दिखाया है, पूरी पूरी वीडियो बनाई है गाइस इसकी, नहीं देखी चेकआउट करो, मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है। मैंने कुछ टाइम पहले डाला था मेरी quarantine skin care routine. Guys नहीं देखी आपने वो वीडियो, ज़रूर देखो, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अच्छे से देखो, मैं दो मिनट से ज़्यादा Scrub नहीं करूँगी। दो मिनट आपने इससे Scrub करना। आप टीनेजर हो, आपको कोई आ, आपको लगता है कि मतलब कि आपको बाहर के प्रोडक्ट आपकी स्किन ख़राब कर देंगे या क्या या ये वो, अगर आपको ये सब दिमाग में आता है कुछ नहीं, आप ये Scrub एज ए Scrub आप ये यूज़ कर सकते हो। ये मैंने भी Scrub की तरह यूज़ कर, ये देखो स्किन मेरी, देखो skin, oh my god so soft, मैं आपको दिखा तो रही हूँ, सो सॉफ्ट, कितनी मतलब स्किन कितनी ज़्यादा ही अच्छी हो गई है। और मैं आपसे कह रही हूँ नहीं ट्राई किया ट्राई करो, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, चावल को लेना है, पीस लेना है, क्या करना है। चलो ये था कैस्टर ऑयल, बहुत सही वाला प्रोडक्ट है। इसको मैंने इसमें मिला लिया था अपने आ, क्या नारियल तेल में। वीडियो नहीं देखी मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, मैं लिंक उसकी भी डाल दूँगी। आइज़ एरिया में, आ, पूरे अच्छे माउथ एरिया में, पूरे फेस में अच्छे से आपने मसाज करनी है इसकी। ये देखो जैसे मैं कर रही हूँ, फेस देखो कितना नेचुरली ग्लो करेगा। लास्ट में आप देखना फेस नेचुरली ग्लो करेगा गाइस। ये देखना अच्छे से मैंने इसको लगा लिया, लगाते लगाते देखिएगा नेचुरली ग्लो, देखो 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 फेस मेरा नेचुरल ग्लो दे रहा है, नेचुरल। देखो कितना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है। आपने अपने लिप्स में भी यही लगा लेना है पहले। ये मैं ले रही हूँ वही वैसलीन का lotion, my favourite, one of the my favourite product. इसलिए रिसेंटली मेरे वीडियोस में मैं ये यूज़ कर रही हूँ। और कोई चीज़ अगर मैं रिसेंटली यूज़ कर रही हूँ इसका मतलब वो वाकई अच्छी होगी, है ना। ये देखो आपने पहले लगाना है ऑयल, आप कोई भी ऑयल लगाते हो जो आपको सूट करता है, ठीक है। जैसे आप फेशियल ऑयल भी कोई लगा रहे हो, उसके ऊपर आप क्रीम लगाओ, पहले क्रीम मत लगाओ, पहले आप ऑयल्स वगैरह ही यूज़ किया करो। देखो स्किन देखो कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है, ग्लो, ठीक है। अब मैंने ये अपने हैंड्स पे भी लगा ली। अब मैं ले रही थी बायोटिक की hundred percent natural lip balm. ये तो हर एक के पास होनी ही चाहिए। हल्का सा पिगमेंटेड है, मतलब ये लिप बाम हल्की पिगमेंटेड भी है। लिप्स को आपके बहुत ज़्यादा नेचुरल दिखाती है, सॉफ्ट रखती है और मॉइस्चराइजिंग रखती है। चलिए गाइस, स्किन केयर तो हो गई और स्किन केयर में और मैं ज़्यादा कुछ नहीं लगाऊंगी। अब बारी अब बारी आती है बाल बनाने की। अब बाल तो बनाने पड़ेंगे, इतनी देर से वीडियो शूट कर रही थी ये वो, ठीक है, तो बाल तो बनाने ही पड़ेंगे। और मैं वैसे बहुत ज़्यादा थक गई थी, सो मैं पहले क्या करूँगी, पोनी टेल कर लूँगी, ठीक है। घर में ये मेरे घर की हेयर स्टाइल है गाइस। मैंने six college hair styles video भी अपलोडेड किए हैं, स्पेशली फॉर गर्ल्स, या गर्ल्स ही तो करेंगे स्पेशली, या सो गर्ल्स के लिए मैंने हेयर स्टाइल वीडियो अपलोड की है। इस उसमें ये वाली हेयर स्टाइल भी है, मैंने उसमें ये उसमें मैंने सिक्स हेयर स्टाइल आपको दिखाई हैं, आपने नहीं देखी वीडियो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, चेकआउट ज़रूर करना, शायद आपके लिए हेल्पफुल हो। और ये वाली हेयर स्टाइल ना मेरी डेली की है, मुझे पसंद है ये वाली हेयर स्टाइल कि ऊपर से पोनी करो बाद में ऐसे करो। ये है Alpsgoodness का alovera juice, बहुत सही वाला है, मैं बहुत टाइम से ट्राई कर रही हूँ इसको। अब मैं इसका वीडियो डाल रही हूँ, ये देखिए आधा ख़त्म होने वाला है ऑलमोस्ट, और एक गिलास पानी था, आधे मैं इसको मिलाऊंगी थोड़ा सा, मतलब दो स्पून। इसके लम्ब्स देखिए, लम्ब आधा मैं उसके साथ पीऊँगी, तो गर्म पानी आपको फ़ायदा ही करेगा ना, ठीक है। ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करने में आपकी हेल्प करेगा, आपकी स्किन है क्लियर रखेगा, क्लियर करने में आपकी हेल्प करेगा। सो वर्थी है, ट्राई करो, नहीं ट्राई किया है तो लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाओ जल्दी से ट्राई करो पहले। और, और मैंने स्वाति मैम को देखा था, उनकी ही लिंक से मैंने ये ऑर्डर किया था और तब से मैं इसको पी रही हूँ, ठीक है। सो आप भी ले लो, मैं बता रही हूँ अच्छा है। और पीने के बाद ये बहुत लास्ट के एक्सप्रेशन देखना मेरे गाइस, लास्ट के लास्ट के एक्सप्रेशन देखना मेरे, देखना देखना बस। <laughs> चलो अब हेल्थ हो गया, अब थोड़ा सा थक गई थी, खाने पीने में आ जाते हैं थोड़ा सा। ये था पपाया जो मैं अपने लिए ही काट रही थी, पपाया, और थोड़ा सा मम्मी के लिए भी काट रही थी पपाया, और उसमें काट रही हूँ अच्छे से। फिर क्या था ना गाइस, बहुत भूख लग रही थी। जब मैं तीन चार वीडियो रिसेंटली शूट कर लेती हूँ ना तो मुझे बड़ी ज़ोर की भूख लग जाती है। और ये मैंने इसमें बीच बीच में भी वो ऑरेंज भी छील लिए थे, क्या बोलते हैं, छील लिए थे, काट लिए थे, काटेंगे थोड़ी उसको, है ना। और ये देखिए साइड में ये हैं ग्रेप्स, मैं थोड़े से ग्रेप्स भी रख रही हूँ। या ये थे ग्रेप्स। और बस अब मैं बस बैठ गई खाने, पूरी प्लेट लग रहा था खा जाऊँ, और मम्मी के लिए भी लेकिन रखने थे। मुंह तो देखो मेरा मुंह कैसे चल रहा है, ज़्यादा बड़ा बड़ा। <laughs> आ, तो ग्रेप्स मेरे फेवरेट हैं, पपाया भी गाइस, हाँ पपाया फेशियल आने वाला है, ज़रूर देखिएगा, आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा वो वीडियो। और bye, love you, take care, मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में।